हेलो फ्रेंड्स, मैं Hardeep Singh from the Gati group of classes आप सभी का स्वागत करता हूं। गाइज आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्लास प्लस टू की जो आपकी painting सब्जेक्ट है उसी का next part Deccan school of art. इस वीडियो में हम लोग Deccan School of Art के सब स्कूल्स के बारे में पढ़ेंगे, Characteristics के बारे में पढ़ेंगे और इसकी जो पेंटिंग्स होगी वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगी। तो गाइज शुरू करते हैं, आप बिना कोई टाइम वेस्ट करिए। <clears throat> सबसे पहले इंट्रोडक्शन में देखेंगे कि औरंगजेब एक ऐसा शासक था जो कि हमने पीछे की जो अपनी पेंटिंग्स थी उनमें भी हमने डिस्कस किया था कि औरंगजेब के टाइम पे बहुत सारे जो लोग थे वो अपनी अपनी जगह छोड़ के अपने अपने राज्यों को छोड़ के जा चुके थे, क्योंकि आर्टिस्ट जो थे वो घबरा चुके थे और उन्होंने कहीं पंजाब में शरण ले ली, कुछ लोग पहाड़ी में चले गए, कुछ लोग राजस्थान में चले गए और कुछ लोग सेंट्रल इंडिया जो कि डेक्कन का एरिया माना जाता है वहां पे भी आ गए और उन्होंने यहाँ पे आके एक नए स्टाइल की जो painting है वो शुरू कर दी। अगर आ, हमें पता हो तो आ, जैसे कि Deccan School of Art जो है वो हमें कहीं भी नामो निशान जो है वो मुगल पीरियड से पहले नहीं दिखाई देता। आपको इस चीज के बारे में ख्याल रखना है कि हो सकता है कि मुगल पीरियड के बाद ही जो है वो Deccan School of Art की शुरुआत हुई हो। और ये तीसरा पॉइंट इसमें हम देखेंगे कि पहले शुरुआत में जो था वो डेक्कन स्कूल बिल्कुल प्योरली डेक्कन था, मतलब कि उस पर किसी भी चीज का या किसी भी और स्कूल का इन्फ्लुएंस जो था वो नहीं दिखाई देता था। लेकिन धीरे धीरे हमने क्या देखा कि वहां पे जो मुगल स्कूल का इन्फ्लुएंस है वो हमें धीरे धीरे दिखने लगता है। अभी सब स्कूल्स के बारे में पढ़ेंगे, पहले देखेंगे कौन कौन से सब स्कूल है। अहमदनगर स्कूल ऑफ आर्ट के बारे में पढ़ेंगे, बीजापुर है, गोलकुंडा है, हैदराबाद है, एंड तंजौर है। ये पांच के पांच जो सब स्कूल हैं वो Deccan School of Art के अंडर आते हैं। सबसे पहले अहमदनगर स्कूल ऑफ आर्ट के बारे में पढ़ेंगे तो यहाँ पे अभी देखेंगे हम लोग कि हर एक सब स्कूल का कोई ना कोई एक पैटर्न होता है जो कि पैसा देता है काम करने के लिए, तो ऑब्वियस सी बात है उसके फेवर में कुछ ना कुछ पेंटिंग्स बनाई जाएंगी या उसकी फैमिली के लिए बनाई जाएंगी। और साथ ही में वहाँ का कोई ना कोई एक Characteristics भी होते हैं कि किस तरीके की पेंटिंग्स वहाँ पे बनाई जाती थी या फिर कोई सब्जेक्ट मैटर होता है उसके ऊपर भी बहुत ध्यान दिया जाता है। जैसे कि अहमदनगर में बात करेंगे, पैटर्न जो है इसके हुसैन निजाम शाह वन जो कि फिफ्टीन फिफ्टी थ्री से लेके सिक्सटीन फाइव का टाइम पीरियड हम उसका मानते हैं। मोस्टली जितने भी काम किए गए हैं वो ज़्यादातर निज़ाम की प्रेज में और फिर उसकी वाइफ की प्रेज में किए गए हैं। इसके अलावा मैन्यूस्क्रिप्ट, मैन्यूस्क्रिप्ट आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि मैन्यूस्क्रिप्ट एक्चुअल में होता क्या है। मैन्यूस्क्रिप्ट होता है जो कि मैन मेड और हैंड मेड होता है, वो उसको हम मैन्यूस्क्रिप्ट बोलते हैं। और साथ ही में बेटा इसको कुछ कई जगह पे इलस्ट्रेशन भी बोला जाता है, लेकिन इलस्ट्रेशन और मैन्यूस्क्रिप्ट में थोड़ा बहुत फर्क जरूर है, वो मैं आपको बता दूंगा। और साथ ही में यहाँ पे हम देखेंगे तारीफ हुसैन शाही, ये एक मैन्यूस्क्रिप्ट था जो कि हुसैन निजाम शाह के टाइम पीरियड में बनाया गया और आजकल ये जो है वो संशोधक मंडला पूना में है जो वहाँ पे प्रिजर्व किया गया है, वहाँ पे रखा हुआ है अभी भी। और इसकी कुछ फाइन एग्जांपल देखेंगे कि कौन कौन सी, जैसे कि हिंडोल राग के ऊपर painting बनाई गई, साथ ही में पोर्ट्रेट्स बनाए गए किसके, बुरहान निजाम शाह सेकंड, जो कि पंद्रह सौ इक्यानवे से लेकर पंद्रह सौ छियानवे तक का उनका टाइम पीरियड हम मानते हैं। और पोर्ट्रेट्स ऑफ मलिक अंबेर जिसको 1605 में बनाया गया नियर अबाउट, और उसी का टाइम पीरियड मानते हैं कि उस टाइम में मलिक अंबेर जो थे वहां के शासक थे। अभी देखेंगे अहमदनगर के बारे में और जो है वो कुछ एक एग्जाम्पल है, जैसे कि एक किंग जो है, एक राजा जो है किसी गद्दी पे, अपनी गद्दी पे बैठा है और बाकी बहुत सारी जो औरतें हैं उसके आसपास दिखाई दे रही हैं, नंबर ऑफ वुमेन खड़ी हैं उसके पास। तो वुमेन की अपीयरेंस ऐसे लग रहा है कि जैसे कि नॉर्दर्न ट्रेडिशन जो है, नॉर्दर्न ट्रेडिशन की जो पोशाक है, वहां के जो कपड़े हैं ऐसे कपड़े उसने पहने हुए हैं। साथ ही में देखेंगे चोली है, लॉन्ग पिगटेल्स है उसने पहनी हुई है, ठीक है ना। नॉर्दर्न कॉस्ट्यूम का पूरा इन्फ्लुएंस जो है वो इस पे दिखाई दे रहा है। इवन के नेक के अराउंड जो है वो उसने कोई ना कोई स्कार्फ भी पहना हुआ है, मतलब कि उस वक्त भी जो लेडीज थी वो काफी हद तक फैशन जरूर करती थी। अभी कलर्स के बारे में पढ़ेंगे तो कलर्स देखेंगे कि रिच एंड ब्रिलियंट कलर, बेटा आपने शुरू से देखा होगा, हम painting में पढ़ते आ रहे हैं कि वहां पे rich and brilliant colour usage काफी हद तक की गई है। पर्शियन इन्फ्लुएंस हमें जो है वो दिखाई देता है कहाँ पे, गोल्डन स्काई में, लैंडस्केप में, वहां पे हमें दिखाई दे रहा है। हमारा जो दूसरा सब स्कूल है उसका नाम है बीजापुर स्कूल ऑफ आर्ट। तो बीजापुर स्कूल ऑफ आर्ट का जो पैटर्न है, सबसे पहले जो पैटर्न है अली आदिल शाह वन एंड उसके जो सक्सेसर हैं इब्राहिम सेकंड, वो इसके पैटर्न है जिन्होंने काम करने के लिए आर्टिस्टों को पैसा दिया काफी। इलस्ट्रेशन की बात करें तो नजुम अल उलम जो कि स्टार्ट्स ऑफ द साइंस, जो इसके भी जो है इलस्ट्रेशंस बनाई गई हैं, जो कि आजकल चेस्टर बेटी लाइब्रेरी है जो कि डबलिन में है, वहां पे उसको प्रिजर्व किया गया है, ठीक है ना। और साथ ही में देखेंगे इस मैन्यूस्क्रिप्ट्स में नियर अबाउट 876 जो पेंटिंग्स हैं वो दिखाई गई हैं। जो लेडीज हैं इस इलस्ट्रेशन में बहुत ज़्यादा लंबी बनाई गई हैं और उन्होंने साउथ इंडियन ड्रेस भी पहना हुआ है। हमने पीछे देखा था उस सब स्कूल में नॉर्थ इंडियन ड्रेस का इन्फ्लुएंस दिखाई दे रहा था, लेकिन यहाँ पे साउथ इंडियन ड्रेसेस जो हैं वो पहनी हुई है। और साथ में एक इलस्ट्रेशन में हम देखेंगे जैसे कि एक उसका नाम है थ्रोन ऑफ प्रॉस्पेरिटी, तो उसमें बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस जो है वो लिपाक्षी म्यूरल पेंटिंग्स का हमें जो है वो दिखाई दे रहा है। मतलब कि फीमेल जो डिपिक्शन है, रिच कलर उसमें काफी हद तक यूज किया गया है। और इवन के पाम ट्रीज, एनिमल्स हमने देखे हैं वहां पे, बहुत सारे आदमी हैं, औरत हैं, वो सभी के सभी डेक्कन स्टाइल जो है उसी तरीके से बनाए गए हैं। तो पर्शियन इन्फ्लुएंस जो है वो काफी हद तक हमें पेंटिंग्स में दिखाई देगा, क्योंकि हमने शुरुआत में भी बात की थी कि शुरुआत में तो उस पर कोई भी इन्फ्लुएंस नहीं दिखाई देता, लेकिन धीरे धीरे जो है वहां पे पर्शियन इन्फ्लुएंस दिखाना शुरू हो जाता है। अभी देखेंगे गोलकुंडा स्कूल ऑफ आर्ट के बारे में, तो पैटर्न जो है इसके मोहम्मद कुली कुत्ता शाह, जो कि 1580 से लेके 1611 एडी का टाइम पीरियड हम इनका मानते हैं। तो एक मिनिएचर painting यहाँ पे हमें दिखाई देती है जिसमें एक किंग जो है वो कोर्ट में बैठे हुए हैं और वो डांस परफॉर्मेंस देख रहे हैं। एंड उन्होंने व्हाइट मुस्लिम कोट, बेटा अगर कोई आपसे पूछे कि मुस्लिम कोट, अगर हम बात करें लॉन्ग कोट की बात करें तो वो ही उसको मुस्लिम कोट बोलते हैं। एंड एम्ब्रॉयडरी उसका किया गया जाता है और अ टिपिकल कॉस्ट्यूम है ये जो कि गोलकुंडा कोर्ट में ही हमें दिखाई देता है, मतलब कि गोलकुंडा जो है वहीं के लोग उसको पहनते थे। तो गोल्डन कलर जो है वो काफी हद तक लैविशली यूज किया गया है, उसको काफी जगह पे यूज किया गया है, painting में, आर्किटेक्चर में किया गया है, कॉस्ट्यूम में किया गया है, बहुत सारी ज्वेलरीज जो है वहां पे किया गया है और अलग-अलग वेसल्स जो मतलब कि बर्तन वगैरह है वहां पे भी यूज किया गया है। अगर एक मिनिएचर painting की बात करें, लेडी विद मैना बर्ड, जो कि 1605 एडी में मानी जाती है कि तब बनाई गई थी, और उस मैन्यूस्क्रिप्ट्स में अगर हम देखें तो वो एक तरह का सूफी पोइम है। सूफी पोइम मतलब कि जिसमें भगवान की भक्ति को बहुत ज्यादा प्रेफरेंस दी जाती है, प्रिजर्व्ड इन जो कि ब्रिटिश म्यूजियम लंदन में आजकल प्रिजर्व रखा हुआ है। एक यंग मैन जो कि गोल्डन स्टूल पे बैठे हुए हैं और एक ये और एक इलस्ट्रेशन है जिसमें वो एक बुक पढ़ रहे हैं, तो उसके नीचे भी जो है ये painting है जो lady with the myna bird, ठीक है ना, और साथ में ये जो दोनों पेंटिंग्स हैं इन दोनों के नीचे एक आर्टिस्ट है मोहम्मद अली, इनका जो है वो साइन किया गया है, ठीक है ना, जो कि आजकल भी ये पेंटिंग्स को बॉस्टन म्यूजियम में रखा गया है। अभी देखते हैं हैदराबाद स्कूल ऑफ आर्ट के बारे में। हैदराबाद स्कूल ऑफ आर्ट जो है कि पैटर्न उसका है आ, मीर कमरुद्दीन खान, या फिर उसका नाम और भी लिया जाता है जैसे कि चिन कुलिन खान, ठीक है ना, निजाम उल मुल्क जो है उसके बारे में दिखा गया गया है। एंड इन्फ्लुएंस जो है इस पे मुगल स्कूल का काफी हद तक दिखना शुरू हो जाता है। मोस्ट ऑफ द आर्टिस्ट जो है वो क्यों, क्योंकि मुगल इन्फ्लुएंस क्यों दिखाई दे रहा है, क्योंकि ज्यादातर आर्टिस्ट जो थे औरंगजेब के टाइम पे इस तरफ आए थे। बेटा हम बार बार बात कर रहे हैं कि इन्फ्लुएंस क्यों दिखाई देता होता है, ठीक है ना। तो एक मिनिएचर painting दिखाई गई है यहाँ पे जिसमें एक प्रिंसेस को जो है वो अपनी मेड्स के साथ, अपनी जो दासियां हैं उसके साथ गार्डन में आ, बैठी दिखाई गई है या फिर खड़ी दिखाई गई है, जो कि आज भी नेशनल म्यूजियम न्यू दिल्ली जो है वहां पे पड़ी हुई है, ठीक है ना। और ये एक हैदराबाद स्कूल की एक टिपिकल एग्जांपल, अगर कोई आपको बोले ना टिपिकल एग्जांपल, मतलब कि उसमें हैदराबाद स्कूल के जो Characteristics हैं वो काफी हद तक दिखाई देते हैं, उस पर बहुत कम ही इन्फ्लुएंस जो है वो किसी और का दिखाई दे रहा है। अभी देखेंगे प्रिंसेस जो है वो एक कोनोपी के अंदर, कोनोपी मैंने बेटा पहला भी एक वीडियो में बात की थी कि कोनोपी कोई भी एक तरह का, मान लो कि एक तरह का कपड़ा लगाया गया है और उसके चारों तरफ जो है वो ऐसे कोई ना कोई वो पिलर खड़े किए गए हैं और वो कपड़ा लगाया गया है ताकि यहाँ पे बैठने के लिए, ठीक है ना, यहाँ पे जो है वो कोई भी प्रिंसेस जो है वो बैठी दिखाई जा सकती है, लेकिन ये ऊपर से जरूर कवर होगा, आपको इसका पूरा ध्यान रखना है।
अगर हम बैकग्राउंड में देखें तो वहां पे बहुत सारे हमें जो है वो एक ट्री वगैरह जो है वो दिखाई दे रहा है और साथ ही में एक पॉट ऑफ वाटर जो कि एक्वेटिक बर्ड्स, मतलब कि वहां पे हम देख रहे हैं कि जो बर्ड्स हैं वो वहां पे बैठे हैं और वो पानी वगैरह पी रहे हैं। साथ ही में देखेंगे टिपिकल स्टाइल ऑफ हैदराबाद, मतलब वो क्या ऐसी कौन सी चीजें हैं कि भाई टिपिकल एग्जाम्पल माना गया है और उसको टिपिकल स्टाइल ऐसा कौन सा है हैदराबाद का। फ्लावर बेड्स की बात करेंगे, फ्लावर्स बहुत ज्यादा बनाए गए हैं, रिच कलर्स यूज किए गए हैं। फेशियल जो है, फेशियल स्टाइल जो डेक्कन स्टाइल का टिपिकल स्टाइल है उसको यूज किया गया है और कॉस्ट्यूम भी जो है वो साउथ इंडियन कॉस्ट्यूम है जो इसमें दिखाई देते हैं। तंजौर स्कूल ऑफ आर्ट के बारे में बात करते हैं तो ये painting में एक painting दिखाई गई है यहाँ पे, जैसे कि कोरोनेशन ऑफ राम। कोरोनेशन क्या होती है, जैसे कि आ, गद्दी राज तिलक करना, ठीक है ना, और उस टाइम का एक सीन है जो वो दिखाया गया है। तो इस सीन में क्या है कि एलेबोरेटली डेकोरेटेड आर्क्स, आर्क्स बेटा मैंने पहले भी बात की है, आर्क्स भी एक तरह का आर्किटेक्चर है। जैसे कि मान लो कि कोई भी एक विंडो है, ऐसी कोई भी हम विंडो मान लेते हैं, ठीक है ना, तो इस विंडो में अगर यहाँ पे ऐसे कुछ भी ये बनाया गया है तो इसको हम क्या बोलते हैं, आर्क बोलते हैं, ठीक है ना। आपको इस चीज का बिल्कुल ध्यान रखना है। तो मिडल में हम देखेंगे राम जी और सीता जी बिठाए गए हैं, गद्दी पे बैठे हैं, ऑब्वियस सी बात है बेटा, क्योंकि वो बड़े ब्रदर हैं तो ऑब्वियस सी बात है वही बैठेंगे। और his brother and a lady standing near by, जो कि नियर दूसरी तरफ जो है वो नजदीक ही उनके खड़े हैं। अभी राइट एंड लेफ्ट पैनल्स जो हैं वो अलग-अलग बनाए गए हैं, जिसमें ऋषि हैं, बहुत सारे और कोर्ट के लोग हैं, ठीक है ना, और प्रिंस जो हैं वो भी दिखाए गए हैं। तो फोरग्राउंड में हनुमान जी को दिखाया गया है, सुग्रीव जी को भी दिखाया गया है और वो ऑनर कर रहे हैं उनको, और, और अदर जो है वो वानर्स वहां पे खड़े हैं जो कि एक बॉक्स खोल रहे हैं, शायद उसमें कोई ना कोई गिफ्ट हो, ठीक है ना। और बहुत ही डेकोरेटिव और ऑर्नामेंटल डिटेल्स जो है वो हमें यहाँ पे दिखाई गई हैं। अगर हम पूरी की पूरी painting देखें, आ, मैं आपको painting जरूर दिखा देता अगर मेरे को मिल जाती, लेकिन ये पेंटिंग्स आपके syllabus में नहीं है, लेकिन हाँ जब आप ओरिजिनल डेवलपमेंट के बारे में पढ़ोगे तो वहां पे आपको जरूर ये दिखाई देंगी और आपको इसके बारे में जरूर बताना है, ये बिल्कुल ख्याल रखना। और कॉमिकल क्राउन जो है वो हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है, मिनिएचर का एक टिपिकल स्टाइल जो है वो तंजौर का दिखाया गया है, ठीक है ना, कि हर एक जो भी फिगर है उसमें अगर किसी भी भगवान को या किसी को बनाया गया, राजा को बनाया गया, तो उसने किसी ना किसी तरीके के क्राउन जो है वो जरूर पहने हुए हैं, ठीक है ना। अभी Characteristics की बात करेंगे तो Characteristics जो है इसके Deccan School of Art के, जैसे कि rich and brilliant colour usage की गई है, पर्शियन इन्फ्लुएंस हमें भी उस पर दिखाई देता है, हाई होरिजन है, गोल्डन स्काई में भी जो है वो दिखाई देता है कि पर्शियन जो गोल्डन कलर का यूसेज जो है वो हमें मुगलों ने ही सिखाया है, ठीक है ना। और साथ ही में यहाँ पे गोल्डन कलर जो है फ्लावर्स में भी यूज किया गया है, एंड इवन के जो थ्रोन है वो गद्दे की नक्काशी में भी कहीं ना कहीं जो है वो दिखाया गया है, हमें पर्शियन स्टाइल का इन्फ्लुएंस वहां पे दिखाई दे रहा है।
और पेंटिंग्स बहुत ज्यादा डेकोरेटिव है। फेशियल स्टाइल काफी हद तक मुगल स्कूल से थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है ना। और साथ ही में बोल्ड ड्राइंग्स टेक्निक्स जो है शेडिंग की वो दिखाई गई हैं, जैसे कि हमने पहले बात की हुई है। बाकी सभी स्कूल्स में हमने देखा है कि वहाँ पे फ्लैट कलर यूसेज की गई है, लेकिन यहाँ पे जो कलर्स हैं उनको शेडिंग दी गई है, उनकी अलग अलग ग्रेडेशन को यूज किया गया है, ठीक है ना। और प्योर प्योर कलर्स जो है वो यूज किए गए हैं, ठीक है। साथ ही में डेक्कन स्टाइल में देखेंगे कि एथनिक टाइप ऑफ ड्रेसेस हैं, जैसे जैसे कि साउथ इंडियन ड्रेसेस हैं, और उन कॉस्ट्यूम्स को यहाँ पे लाया गया है। ज्वेलरी है, फ्लोरा एंड फोना मतलब घास पत्तियां सब कुछ बनाया गया है, ठीक है ना। और कोई ना कोई एनिमल्स भी यूज किए गए हैं, बर्ड्स यूज किए गए हैं। लैंडस्केप और कलर्स जो है वो लाविशली जो अच्छे से यूज किए गए हैं यहाँ पे। तो आपको ये जो है बिल्कुल पूरे पूरे ध्यान से ये वीडियो को आपने समझना है। अगर आपको नहीं समझ आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कोई भी चीज़ आपको अगर पूछनी है तो आप मुझे पूछ सकते हो, ठीक है। बेझिझक पूछिए, कोई बात नहीं, हम आप ही को पढ़ाने के लिए हैं। और ऑब्वियसली बात है, आप कभी भी कोई भी क्वेश्चन मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो गाइज आज का जो हमारा टॉपिक था वो यहीं तक था। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने टीचर्स के साथ, अपने स्कूल के क्लासमेट्स के साथ। और हाँ, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी बजाना मत भूलिएगा ताकि आपके पास हर वीडियो पूरे टाइम पे पहुंचती रहे। Thank you very much guys, bye bye everyone.